2024 में नए पैन कार्ड से ट्रू बैलेंस पर लोन कैसे अप्लाई करते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। अगर आपके पास नया पैन कार्ड है या आपके पास आपका अपना पैन कार्ड है, आज तक आपने लोन के लिए अप्लाई नहीं किया है या आपने कई बार आज से पहले भी लोन के लिए अप्लाई किया है और आपकी जो एप्लीकेशन है वो बार बार रिजेक्ट हो जाती है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट तरीका बताने वाला हूं। आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो स्टेप मैं आपको बताऊंगा वो स्टेप आपको फॉलो करने हैं, जहां पर हमें ब्याज भी काफ़ी कम पड़ने वाला है। तो आज की इस वीडियो में लोन लेने का एक नया तरीका जो कि 2024 में काम आने वाला है, कंप्लीट दिखाने वाला हूं। बिना कुछ देर किए चलिए यहां पर हम लोन के लिए अप्लाई करते हैं। सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे आप सीधे पहुंच जाएंगे प्ले स्टोर पर। जिस ऐप की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ट्रू बैलेंस, जिसकी रेटिंग फाइव में से फोर पॉइंट फोर की है और एक मिलियन से ज़्यादा इस पर जो है लोगों ने रिव्यू दे रखे हैं। अभी मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ, पचास मिलियन से ज़्यादा दोस्तों इस ऐप के डाउनलोड देखने को मिलेंगे। ये एक ऐसी ऐप है जहां पर आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड के बेसिस पर स्टैटिक लोन मिल जाता है। आपके पास सिबिल स्कोर है या नहीं है तब भी लोन मिलेगा, आपके पास इनकम प्रूफ है या नहीं है तब भी आपको लोन मिलेगा। सीधा यहाँ पर हम इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे। ऐप इंस्टॉल होने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ परमिशन देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको बताया गया है कि SMS, device information, user पर इंफॉर्मेशन, लोकेशन एंड कैमरा की आपको परमिशन देनी है। यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कस्टमर कंसेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पर फर्स्ट में I agree to all पर क्लिक करेंगे और नीचे एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ऐप की तरफ से आपसे कुछ परमिशन मांगी जाती है, यहाँ पर आप परमिशन को अलाउ करेंगे। उसके बाद आपके सामने ट्रू बैलेंस की तरफ से कुछ इन्फॉर्मेशन दी जाती है, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे अभी बताया गया है कि यहाँ पर आपको कैश लोन मिलता है, जो कि यहाँ पर आप इंस्टेंट डिजिटल पर्सनल लोन ले सकते हैं पाँच मिनट के अंदर। क्रेडिट अमाउंट है पाँच हज़ार से लेकर एक लाख रुपए के बीच आपको डिसबर्सल होता है। मंथली इंटरेस्ट जिसका शुरू होता है टू पॉइंट फोर परसेंट से। रीपेमेंट टेन्योर समय है दोस्तों तीन से लेकर बारह महीने के बीच, और जहां पर आपकी प्रोसेसिंग फीस जीरो से लेकर पंद्रह परसेंट तक चार्ज की जाती है। इसके नीचे आप आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा लेवल अप लोन। यहाँ पर आपको बताया गया है कि instant digital personal loan only KYC, यानी कि अगर आपके पास आधार कार्ड पैन कार्ड है तो यहाँ पर आप आधार कार्ड पैन कार्ड के बेस पर एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये तक का इंस्टेंट लोन ले सकते हैं। मंथली ब्याज शुरू होता है टू पॉइंट फोर परसेंट से और रीपेमेंट का जो टेन्योर है दोस्तों वो तीन महीने का है, जिसकी प्रोसेसिंग फीस जीरो से लेकर पंद्रह परसेंट के बीच होती है। ऐसे ही नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलता है वेलकम लोन। यहाँ पर instant digital personal loan only for new user के लिए होता है, जहाँ पर बताया गया है कि क्रेडिट अमाउंट एक हज़ार से लेकर छः हज़ार के बीच है। मंथली इंटरेस्ट छः परसेंट से शुरू होता है और रीपेमेंट का जो टेन्योर है वो बासठ दिन का रहता है, जहां पर प्रोसेसिंग फीस जीरो से लेकर दस परसेंट चार्ज की जाती है। उसके बाद आप जो है यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ट्रू बैलेंस पर आपसे आपकी जो लैंग्वेज है उसको सिलेक्ट करने के लिए बताया जाता है। यहाँ पर आप किसी भी लैंग्वेज को जो यहाँ पर बताई गई है, हिंदी, इंग्लिश, मराठी वगैरह, किसी को भी आप सिलेक्ट करके स्टार्ट पर क्लिक करेंगे।
जैसे आप स्टार्ट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपकी जीमेल आईडी आपको देखने को मिल जाती है। जीमेल आईडी को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आता है रजिस्टर्ड और लॉगिन। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाता है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे। डालने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाता है। यहाँ पर आप आठ से लेकर सोलह करेक्टर के बीच एक अपना पासवर्ड बनाएंगे। न्यू पासवर्ड टाइप करेंगे, उसके नीचे भी न्यू पासवर्ड टाइप करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर जो है नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर बताया गया है कि do you agree to use your device data for loan service, यानी कि लोन सर्विस के लिए आप जो है आपका जो डेटा है वो यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको location, device information, user पर personal information, transactional SMS और कैमरा जैसी इन्फॉर्मेशन आपसे मांगी जाती हैं। यहाँ पर आपको दोनों जगह टिक लगाना है, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है और यहाँ पर आपको बताया गया है कि अप्लाई फॉर welcome loan. यहाँ पर हमें बताया गया है कि आपको पचास हज़ार रुपये तक का welcome loan मिल सकता है। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर बताया गया है कि देखो KYC is mandatory as per RBI norms, यानी कि आरबीआई के द्वारा यहाँ पर केवाईसी करनी जो है कंपलसरी है। वन टाइम सेटअप होता है, लॉन्ग टाइम बेनिफिट मिलते हैं और यहाँ पर आप एक लाख रुपए तक का लोन पाँच मिनट के अंदर ले सकते हैं। और यहाँ पर आपको केवाईसी के माध्यम से बताया गया है कि यहाँ पर आपको केवाईसी में पैन कार्ड देना है, आधार कार्ड देना है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो है आपका लोन का जो ऑफर होगा वो देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद आप जो है जो भी आपका लोन का ऑफर होगा उसमें से जो भी अमाउंट आप सिलेक्ट करना चाहेंगे उस लोन अमाउंट को आप अपने बैंक अकाउंट में जो है डिसबर्जल करा सकते हैं। यहाँ पर आपको टिक लगाना है I authorise balance hero India private limited और यहाँ पर देखने को मिलेगा प्रोसीड, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर है choose prefer language for KYC, यानी कि अब आप जो है केवाईसी करना चाहेंगे हिंदी या इंग्लिश, इनमें से कोई सी भी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। आप वही लैंग्वेज सेलेक्ट करें जिसे आप अच्छे से जानते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा PAN card, Aadhaar card, OTP, address. यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा verify that above so address is my current address, continue पर क्लिक करेंगे। Awesome, your KYC successfully done, go to welcome loan पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। फिर से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों हमें अमाउंट में देखने को मिलेगा कि एक हज़ार से लेकर छः हज़ार रुपये के बीच हमें जो है यहाँ पर लोन मिल रहा है, जो कि हम दो महीने यानी कि बासठ दिन के लिए ले सकते हैं, जिसका ब्याज रहेगा छः परसेंट से लेकर सेवन पॉइंट फोर परसेंट यानी कि छः से लेकर साढ़े सात परसेंट के बीच का मंथली ब्याज रहेगा। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है और ये लोन का ऑफर उन्हीं लोगों को मिलता है जो यहाँ पर लोन के लिए पहली बार क्लिक करते हैं। पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ छः परसेंट का ब्याज बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे में दोस्तों आपको ये ऑफर मिल रहा है तो आप इसको रिजेक्ट भी कर सकते हैं। वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पर आपको ज़्यादा डिटेल देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आपको ये बताना है सिंपल सा कि आपका अपना घर है या किराए का है, नीचे रिलेशनशिप सिंगल है या मैरिड है, और उसके नीचे job, salaried, student, self employ जो भी हैं आप सेलेक्ट करेंगे एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद आपसे पूछा जाता है एजुकेशन लेवल, आप टेंथ क्लास से कम पढ़े हुए हैं, टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है, ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं, जितने भी पढ़े लिखे हैं यहाँ पर टिक लगाएंगे। उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा इंडस्ट्री और वर्क, आप क्या काम करते हैं, तो यहाँ पर आप जिस भी सेक्टर में काम करते हैं दोस्तों वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद मंथली इनकम आपसे पूछी जा रही है कि आप कितना पैसा कमा लेते हैं, तो आपकी जो भी मंथली इनकम है दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, मतलब जो भी आप महीने में कमा लेते हैं उतनी अमाउंट यहाँ पर आप जो है डालेंगे। उसके बाद आपको नीचे देखने को मिलेगा I declare, उसके नीचे आई नियर बाई, इस दोनों पर टिक लगाना है एंड डन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे your loan is under evaluation, हमारी जो लोन की एप्लीकेशन है वो जो है इवैल्यूएशन हो रही है, यानी कि चेक की जा रही है, और उसके बाद जो भी अप्रूवल होगा वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों हमारी जो एप्लीकेशन है वो इन प्रोग्रेस है, यानी कि यहाँ पर हमें कम से कम पाँच सात मिनट का वेट करना है और उसके बाद जो भी हमारा ऑफर होगा वो हमें देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा welcome loan के तहत हमें चार हज़ार रुपये का ऑफर मिला है। मैं गेट now पर क्लिक करूँगा। दोस्तों उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप देखेंगे फाइनल डिसबर्सल अमाउंट आपको चार हज़ार रुपये देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आप टिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी जो चार हज़ार रुपये हैं, ये चार हज़ार के चार हज़ार रुपये आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र होंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस में तीन सौ साठ रुपये देने हैं और इसमें जीएसटी भी अट्ठारह परसेंट शामिल है। टोटल मिलाकर आपका जो ये लोन पड़ा दोस्तों वो पड़ा चार हज़ार तीन सौ साठ रुपये का। तो चार हज़ार तीन सौ साठ रुपये का आपका लोन पड़ा और आपकी जो ईएमआई पड़ी दोस्तों तो वो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर टिक करके आप देखेंगे तो आपकी जो ईएमआई है वो जाएगी मई पंद्रह दो हज़ार चौबीस को तेईस सौ अट्ठानवे रुपये और दूसरी ईएमआई जाएगी पंद्रह जून दो हज़ार चौबीस को तेईस सौ सत्तानवे रुपये। तो टोटल मिलाकर अगर आप इसको टोटल करेंगे तो ये निकल कर आता है चार हज़ार सात सौ पचानवे रुपये। तो ऐसे में दोस्तों आप देख सकते हो चार हज़ार का लोन है और रिपेमेंट कितना करना पड़ रहा है चार हज़ार सात सौ पचानवे रुपये। तो सात सौ पचानवे रुपये आपको ये लोन जो है महंगा पड़ा। तो दो महीने के लिए अगर आपको चार हज़ार रुपये चाहिए, सात सौ पचानवे रुपये का आप ब्याज वगैरह दे सकते हैं, प्रोसेसिंग फीस दे सकते हैं, लोन आपके लिए शानदार हो सकता है। सिंपल। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर टिक लगाएंगे और टिक लगाने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक ऑप्शन एक्सेप्ट this offer, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों जिस नाम से भी आपने ट्रू बैलेंस में साइनअप किया है वो नाम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसी नाम से आपका जो है भारतीय बैंक में सेविंग अकाउंट होना चाहिए, उसका जो है यहाँ पर अकाउंट नंबर देना है और आपका जो सेविंग अकाउंट है उसका जो भी आईएफएससी कोड है वो यहाँ पर देना है। और उसके बाद दोस्तों रिसीप्ट मनी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप रिसीव मनी पर क्लिक करेंगे ये पैसा 10 से लेकर 5 मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है, यानी कि डिसबर्सल हो जाता है। तो इतना आसान है ट्रू बैलेंस नाम की इस ऐप पर इंस्टेंटली लोन लेना, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमने ज़्यादा कुछ नहीं दिया है, आसान से सवालों के जवाब देने मात्र से यहाँ पर हमें चार हज़ार रुपये तक का इंस्टेंट लोन मिल चुका है। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।